Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग निर्वाचन आयोग से संबंधित कुछ प्रश्न जो प्रैक्टिस सेट में मिलेंगे आपको और उसका डिफिनेशन भी हम बताते चलेंगे, उसका अध्ययन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं फ्रेंड्स। बता देना चाहूँगा कि कल के टेलीग्राम क्यूज़ में जो ज़्यादातर क्वेश्चन होंगे वो इसी सेट से होंगे, तो ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। पहला सवाल है, ईवीएम का पूर्ण रूप क्या है? तो ईवीएम के बारे में मैं थोड़ा सा आपको जानकारी देना चाहूँगा कि ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आप भी जानते होंगे। सबसे पहले इसकी शुरुआत केरल से हुई फ्रेंड्स। 1982 में केरल में इसे आजमाया गया था। उसके बाद में आप 2004 से पूरे भारत में विधानसभा और लोकसभा में इसे लागू किया गया है, इसका यूज किया जा रहा है 2004 से। तो इसका आंसर सी होगा। चलिए दूसरा सवाल है, निम्नलिखित में कौन दो ईवीएम का को पूरा करते हैं? तो ईवीएम को पूरा करने में दो जो सिस्टम है वो है कंट्रोल यूनिट और वैलेटिंग यूनिट। आप देखेंगे वहाँ पर दो मशीन लगा रहता है, तो इसका आंसर ये होगा। चलिए अगला सवाल है, राष्ट्रपति के चुनाव में कौन अपना वोट दे सकता है? पहला है सभी विद्यालय के सॉरी सभी विधानसभा के विधायक एवं दोनों सदनों के सांसद तथा राज्य राज्य के दोनों सदनों के सभी सदस्य। यहाँ पर थोड़ा सा ऑप्शन गलत है फ्रेंड्स, इसका आंसर यही होगा। इसमें क्या है कि राष्ट्रपति के चुनाव में सभी राज्यों के विधानसभा के अलावा संसद के दोनों सदन, लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। ये आपको ध्यान रखना होगा, निर्वाचित सदस्य ना कि कुल सदस्य। अगर कुल सदस्य रहे तो वो गलत हो जाएगा। सिर्फ निर्वाचित सदस्य ही इसे भाग भाग लेते हैं राष्ट्रपति के इलेक्शन में, क्योंकि राज्यसभा में बारह सदस्य तो राष्ट्रपति खुद मनोनीत करते हैं और लोकसभा में दो, तो ये सब इनके इलेक्शन में जो है भाग नहीं लेते हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि सभी राज्यों के विधानसभा, लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य ही राष्ट्रपति चुनाव में भाग लेते हैं। आगे बात करते हैं, मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। ये जो निर्वाचन आयोग का स्थापना का जो आर्टिकल है वो थ्री टू फोर है, तीन सौ चौबीस में इसकी व्यवस्था की गई है। पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास भारत का निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई है, इसलिए हम लोग पच्चीस जनवरी को क्या मनाते हैं? मतदाता दिवस। और आपके जानकारी के लिए और भी बातें बताता हूँ कि इसमें एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है, इसके अलावा दो आयुक्त होते हैं, है ना। अभी जो है मुख्य निर्वाचन आयुक्त वो है सुनील अरोड़ा, और इसके अलावा एक जो दो आयुक्त हैं, पहले में है अशोक लवासा और सुनील सुशील चंद्र। तो ये क्लियर हो गया कि राष्ट्रपति होंगे इनका। चलिए अगला, संसदीय अथवा विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के निर्वाचन सूची के निर्माण के लिए कौन जिम्मेदार होता है? तो सूची के लिए निर्वाचन निबंधन पदाधिकारी जिम्मेदार होता है।
ई आर ओ इसका शॉर्ट नेम है। चलिए अगला, भारत के निर्वाचन आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो भारत के निर्वाचन आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसकी स्थापना मैंने बता दिया था, पच्चीस जनवरी 1950 को हुई थी। चलिए, क्या कोई व्यक्ति पुनर्मतदान कर सकता है यदि वह पहले किसी गलत उम्मीदवार को मतदान कर चुका हो? बिल्कुल नहीं कर सकता है। आंसर बी होगा। आपने अगर गलती से किसी को मत दे दिया तो आपका मत तो वो पड़ गया, लेकिन आप चाहेंगे कि मैं अपने सही उम्मीदवार को मत दूं जिसको मैं चाहता हूं, तो आप दोबारा मतदान नहीं दे सकते हैं। आगे है, मतदाता के रूप में नामांकित होने के लिए न्यूनतम आयु, न्यूनतम आयु क्या है? तो न्यूनतम आयु अट्ठारह वर्ष है। इसके पहले इक्कीस वर्ष था, लेकिन इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में इसे घटा करके अठारह वर्ष कर दिया गया था। उस समय जो भारत के प्रधानमंत्री थे वो राजीव गांधी थे। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि इनके कार्यकाल में उम्र घटाया गया, तो राजीव गांधी सरकार के कार्यकाल में उम्र को घटाया गया। आगे है, मतदाता के रूप में पंजीकृत होने के लिए कौन से फॉर्म का प्रयोग किया जाता था, किया जाना चाहिए? तो आपको अगर नया मतदाता परिचय पत्र बनवाना है, पंजीकृत होना है आपको, तो उसके लिए आपको फॉर्म नंबर सिक्स भरना है। ठीक है, फॉर्म नंबर सिक्स। इसके बाद फॉर्म नंबर सेवन में क्या है कि नाम को हटाना। अगर मान लेते किसी की मृत्यु हो गई तो उनका नाम को हटाना, या फिर आप अपना निवास चेंज कर रहे हैं तो फॉर्म नंबर सेवन। एट में क्या होता है भाई? एट में होता है कि आपके नाम में अगर गलत है, है ना, किसी का पता गलत है, किसी का नाम में गलत है, लिंग में गलत है, तो ये सब जो करेक्शन करना है वो एट से करना है। ये तीनों इंपॉर्टेंट है friends, six seven eight. Six में क्या करना, नाम जोड़ना है, सेवन में क्या करना, हटाना है, और एट में करेक्शन करना है। तो इंपॉर्टेंट है तीनों, तो इसका सही होगा सी। आगे है, ई पी आई सी में किसी भी तथ्य के सुधार के लिए किस प्रपत्र फॉर्म का प्रयोग किया जाता है? ई पी आई सी, इसका फुल फॉर्म पहले हम जान लेते हैं कि ई पी आई सी का फुल फॉर्म क्या होता है। ई पी आई सी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रल फोटो आइडेंटिटी कार्ड, यानी कि सीधे मतदाता पहचान पत्र, है ना। इसका हिंदी अगर हम करते हैं तो मतदाता पहचान पत्र होता है। तो इससे सुधार के लिए बोल रहा कौन सा फॉर्म भरा जाता है, तभी मैंने बताया था आपको सुधार के लिए फॉर्म नंबर एट भरा जाता है। आगे है निर्वाचन सूची में नाम हटाने के लिए, तो नाम हटाने के लिए मैंने बताया था अभी आपको कि फॉर्म नंबर सेवन भरना है। आगे है ई पी आई सी का क्या प्रयोग है? अगर आपको मतदाता पहचान पत्र बन जाता है तो उसका प्रयोग क्या होता है, है ना। चुनाव के मतदान के समय भारतीय होने के प्रमाण पत्र के रूप में, चलिए ठीक है, समान पहचान के रूप में ये भी सही है, समान आयु पता के प्रमाण प्रमाण स्वरूप, तो ये तीनों में काम आता है क्या ई पी आई सी, यानी कहने का मतलब है कि वो मतदाता पहचान पत्र।
सही आंसर डी होगा। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा आयु प्रमाण पत्र फॉर्म नंबर सिक्स में संलग्न नहीं किया जाना, नहीं किया जाना है? तो आयु से रिलेटेड अगर आपको कोई सर्टिफिकेट देना है तो जन्म प्रमाण प्रमाण पत्र चलेगा, दसवीं, आठवीं और पाँचवीं का अंक पत्र भी चलेगा, पैन कार्ड भी चलेगा, लेकिन ये नहीं चलेगा। आंसर डी होगा। आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में कौन सा आवासीय पता का प्रमाण पत्र के रूप में प्रपत्र फॉर्म छः के साथ संलग्न नहीं किया जा सकता है? इसका आंसर होगा स्कूल डायरी, है ना, स्कूल डायरी का प्रयोग नहीं किया जा सकता है। आंसर होगा सी। आगे है, विधानसभा के लिए निर्वाचित कौन, निर्वाचन कौन कराता है? तो विधानसभा और लोकसभा का निर्वाचन भारत का निर्वाचन आयोग कराता है, ये होगा। अगला प्रश्न, न्यायपालिका तथा नगर निगम जैसे स्थानीय निकायों को चुनाव कौन कराता है? तो राज्य निर्वाचन आयोग इसकी चुनाव करवाता है। आंसर बी होगा। आगे है एन ओ टी ए यानी कि नोटा। नोटा का पूर्ण रूप क्या है? तो नोटा का पूर्ण रूप होता है friends none of the above, यानी कि इसमें से कोई नहीं। हम जो प्रश्न देखते हैं ना, ऑब्जेक्टिव बनाते हैं तो सबसे लास्ट ऑप्शन रहता है इसमें से कोई नहीं। तो हिंदी में हो गया इसमें से कोई नहीं, अंग्रेजी में हो गया नन ऑफ द अबव, तो ये आंसर होगा। और नोटा के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं थोड़ा सा तो मैं बताता हूँ कि नोटा का प्रयोग सबसे पहले 2009 में किया गया था, इसके बाद 2013 में कुछ चार राज्यों के विधानसभा में किया गया और 2014 से पूरे देश में लागू किया गया। चलिए अगला सवाल, बीएलओ का पूर्ण रूप क्या होता है? बीएलओ, बीएलओ वही होते हैं जो आपके घर के पास आपका वोटर आईडी कार्ड पहुंचाने आते हैं, आपका मतदाता जो लिस्ट होता है वो पहचाने पहुंचाने आते हैं, और मतदान के समय आपके पास जो क्रमांक संख्या वगैरह होते हैं जिससे आप मत दे सकते हो, वो आपको पहुंचाने आते हैं। तो उनको क्या कहते हैं? उनको बीएलओ कहते हैं। इनका फुल फॉर्म होता है बूथ लेवल ऑफिसर। चलिए आगे, F P T P system का पूर्ण रूप क्या है? F T F P T P है ना, तो इसका फुल फॉर्म होता है first past the post. First past the post जो हमारे देश में ये लागू है, ये प्रणाली है, चुनावी प्रणाली है। इसमें क्या होता है ना कि भारत जो है कई चुनावी क्षेत्रों में बटा हुआ है, और चुनावी क्षेत्रों में बंटने का मतलब हर पार्टी वाला एक उम्मीदवार को उस जगह अपना उम्मीदवारी, उम्मीदवार खड़ा करता है, एक ही आदमी को खड़ा कर सकता है। तो उसमें से जब तीनों चारों उम्मीदवार जो अलग-अलग पार्टी के हैं, उसमें से जो ज़्यादा मत लाता है वो उसकी क्या होती है, जीत होती है, होती है ना। तो इसी को बोलते हैं फर्स्ट पास्ट द पोस्ट, मतलब जो सबसे आगे है, जो सबसे अधिक मत लाया, उसकी क्या होगी, जीत होगी। ये प्रणाली हमारे देश में है, ना कि प्रतिशत वाले प्रणाली हमारे देश में है। बहुत सारे देशों में क्या है ना कि परसेंटेज निकाला जाता है, कितना परसेंट मत हुआ, कितना परसेंट पार्टी को मत मिला, तो वो प्रक्रिया हमारे देश में नहीं है। हमारे देश में है जो सबसे आगे, यानी कि सिंपल से भाषा में समझिए कि हम दौड़ लगाते हैं, दस लड़कों का दौड़ लगाते हैं, और उसमें से जो सबसे आगे रहता है जीत उसी की होती है। बस यही है, फर्स्ट पास्ट द पोस्ट वही चीज़ है। चलिए आगे, भारत में किस तरह की पार्टी व्यवस्था का अनुसरण किया जाता है? तो यहाँ पर बहु पार्टी व्यवस्था है। बहु पार्टी का मतलब है कि कोई भी, बहुत सारी पार्टियाँ हमारे देश में, दुई पार्टी नहीं है, एकल पार्टी नहीं है, संघीय पार्टी नहीं है, बहु पार्टी है। मतलब कि कोई भी पार्टी यहाँ पर अपनी पार्टी बना के एक दो राज्यों में जो सिस्टम है <laughs> शुरुआती का, चार राज्यों में चुनाव जीते, उसके बाद में आपको पार्टी का दर्जा मिल जाता है। उस तरह से बहु पार्टी व्यवस्था हमारे देश में है। आगे मान्यता प्राप्त एवं पंजीकृत राष्ट्रीय एवं राजकीय राजनीतिक दलों को चुनाव चिन्ह कौन आवंटित करता है? तो चुनाव चिन्ह आवंटित करने का जिम्मेवारी किनको है? भारत निर्वाचन, भारत का निर्वाचन आयोग को है। तो ये चुनाव चिन्ह देते हैं। अगला सवाल है, मतदान करना खाली जगह अधिकार है। तो देखिए यहाँ पर मतदान करना खाली जगह, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। मतदान करना मौलिक अधिकार नहीं है, संवैधानिक नहीं है, प्राकृतिक नहीं है, ये कानूनी अधिकार होगा मतदान करना। चलिए आगे है, भारत में राजनीतिक दलों को खाली जगह मान्यता प्राप्त करता है। तो भारत का निर्वाचन आयोग राजनीतिक दल जो होते हैं उनको कौन मान्यता प्राप्त देता है, उनको चिन्ह कौन देता है कि हाँ आपका ये चिन्ह है, तो भारत का निर्वाचन आयोग देता है। आंसर आपका ये होगा। अगला सवाल, सीईओ से क्या तात्पर्य है? मुख्य निर, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी, सीईओ, चीफ इलेक्शन ऑफिसर है ना, चीफ इलेक्शन ऑफिसर, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। इसका आंसर हो जाएगा आपको सी हो जाएगा। आगे बात करते हैं, वह खाली जगह भारतीय जो मतदाता सूची में मतदाता नहीं बन सकता, यानी कि वो मतदाता सूची के अनुसार मतदान नहीं कर सकता, तो कौन नहीं कर सकता? जो भारत का नागरिक नहीं हो। तो ये थे फ्रेंड्स कितने सवाल, ये थे आपको बत्तीस सवाल टोटल थे इसमें, और बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है, आप इसको ध्यानपूर्वक पूरा वीडियो को देख लीजिए। देखने के बाद आपको चौदह से पंद्रह सवाल आपको टेलीग्राम में इसी से पूछा जाएगा कल के क्विज में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।